Hi guys, welcome to MBA Pathshala. मेरे यूट्यूब चैनल MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और ये आज हमारा टेंथ सेशन है Number System का, जिसमें हम लोग factors को ही कंटिन्यू करेंगे। एक्चुअल में factors में बहुत कुछ है आप लोगों को पढ़ाने के लिए, जो मैं सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो बच्चे स्टार्ट करते हैं। एंड ये सेशन इन सभी एग्जाम्स के एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, ठीक है। If you guys are targeting CAT, XAT, IIFT, SNAP, NMAT, TISS, CMAT, CET, IPMAT and CLAT, campus placement exams और ऑल एप्टीट्यूड एग्जाम, जितने भी हमारे एप्टीट्यूड एग्जाम्स होते हैं उन सभी के लिए ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा है तो MBA Pathshala is our official Telegram channel, ये आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना। इसका लिंक आप लोगों को कमेंट सेक्शन में पिन भी हुआ मिलेगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, और इस सेशन को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है, जो भी एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। तो बच्चे आज की क्लास में शुरू करूंगा कुछ स्पेशल numbers से, ठीक है। मेरे पास कुछ स्पेशल numbers हैं जिनको देख के हमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है, तो वो कंफ्यूजन मैं दूर कर देना चाह रहा हूं, क्योंकि factors का जो रोल है ना, factors पता है कैसे निकाले जाते हैं? factors निकाले जाते हैं आपके कैसे, जब आप लोग जब आप लोग क्या करते हैं, मतलब प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, ठीक है। तो factors is totally dependent, मतलब आपको टोटल नंबर ऑफ factors निकालने हैं, आपको total number of even factors निकालने हैं, यदि आपको total number of odd factors निकालने हैं, आपको कुछ भी निकालना है। इवन आज हम लोग प्रोडक्ट ऑफ factors के बारे में ही पढ़ेंगे कि factors का प्रोडक्ट कैसे किया जाता है। आप देख रहे हो हमने factors पढ़ने स्टार्ट किए, पहले टोटल नंबर ऑफ factors हम लोगों ने निकाला, फिर हम लोगों ने total number of even factors, total number of odd factors, total number of prime factors. हमें कोई भी नंबर दे दो, हम उसके सारे factors बता सकते हैं। इवन factors कितने होंगे, ऑड factors कितने होंगे, प्राइम factors कितने होंगे, टोटल नंबर ऑफ factors कितने होंगे, ठीक है। इवन हम लोग factors का सम भी कर सकते हैं, सम ऑफ ऑल factors कर सकते हैं, सम ऑफ इवन factors निकाल सकते हैं, सम ऑफ ऑड factors निकाल सकते हैं, सम ऑफ प्राइम factors निकाल सकते हैं। सेकंड, हम लोग आज क्या सीखने वाले हैं बच्चे, factors का प्रोडक्ट कैसे किया जाता है, ठीक है। But these are some numbers जिनमें हमें थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कभी कभी, तो मैं एक बार इनको क्लैरिफाई कर देता हूं आपके सामने। बच्चे हर नंबर के बारे में थोड़ी सी प्राइम फैक्टराइजेशन लिखूंगा ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। जो हमारे पास, मतलब मैं आपसे पूछता हूं कि यार what is the smallest three largest three digit prime number, ठीक है, largest three digit prime number, तो this is our largest three digit prime number. ध्यान से देख लेना, ये हमारे पास largest three digit prime number है। इसमें कितने डिजिट्स हैं? तीन डिजिट्स हैं, तो इसके बारे में अपन लोगों को पता होना चाहिए। This is our largest three digit prime number double nine seven. अगर बात मैं करता हूं smallest अगर मैं आपसे बात करता हूं हमारे पास smallest three digit prime number कौन सा है, अगर मैं आपसे पूछता हूं कि smallest three digit prime number कौन सा है, तो आपको बताया था मैंने जब prime numbers के बारे में पढ़ाया था, 101 is the smallest three digit prime number, आपको पता होना चाहिए, ठीक है बच्चे। फिर हमारे पास आता है 1001। ये एक स्पेशल नंबर मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया था जब प्राइम नंबर पढ़ा था, एक स्पेशल नंबर है। और क्यों इसको स्पेशल नंबर की कैटेगरी में डाला गया है मैं आप लोगों को बता भी देता हूं। ये तीन कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर का प्रोडक्ट है, ये तीन कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर का प्रोडक्ट है, seven into eleven into thirteen. ये बात आप लोगों को समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो this is not a prime number. अगर ये नंबर मेरा one double zero one seven into eleven into thirteen है तो डेफिनेटली यार one double zero one seven से भी डिवाइड हो जाएगा, one double zero one eleven से भी डिवाइड हो जाएगा, one double zero one thirteen से भी डिवाइड हो जाएगा। तो अगर कोई नंबर तीन नंबर से डिवाइड हो जा रहा है तो इट्स वो प्राइम नंबर हो ही नहीं सकता, ठीक है। सो हम लोग जल्दबाजी में कभी कभी क्या कर सकते हैं, हम लोग रिलेट कर रहे होते हैं। हम लोग रिलेट कैसे करते हैं, कहते हैं यार 101 प्राइम नंबर होता है तो क्या पता 1001 भी प्राइम नंबर होता है। ये गलतियां हमसे बहुत ज्यादा होती हैं, एग्जाम में गलती नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैं आपको स्पेशल नंबर्स बता रहा हूं। तो 1001 के बारे में आपको पता होना चाहिए कि स्पेशल नंबर है, three digit three consecutive prime numbers का प्रोडक्ट होता है। बच्चे आगे लिखा मैंने 1003 एंड 1007 और 1009 और ये इनको थोड़ा सा ध्यान से देखो आप, ठीक है। और फिर मुझे बताओ कौन सा नंबर, कौन सा नंबर किससे डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। 1003 को देखो सबसे पहले। अगर मैं 1003 की बात करता हूं तो 1003 मेरा किससे डिविजिबल हो जाएगा, मैं आपको इसका पूरा मैंने सॉल्व कर किया हुआ है पूरा ये, क्या इसके दो factors होंगे, ठीक है। तो मैं आपको दोनों बता दूंगा फैक्टर कौन कौन से होंगे इसके, ठीक है। सबसे पहले 1003 को देखो जरा, 1003 जो हमारे पास नंबर है, it's a multiple of 17, it's a multiple of 17, it's a multiple of 17। आप बोलोगे सर कैसे, अब मैं बताता हूं आपको। देखो मतलब 17 को किस नंबर से मल्टीप्लाई करूं जिससे 1003 आ जाए, तो अगर मैं 7 इसको उधर ले जाऊंगा तो 1003 बाय 17, तो मुझे किससे इसको डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब इसको डिवाइड करें तो हमारा क्या आएगा, आप लोग देख भी सकते हैं। सेवन हंड्रेड when divided by 17 तो 85 is a multiple of 17, 15 हमारा रिमाइंडर आएगा, 5 टाइम्स चलेगा ये, ठीक है। एंड 15 एंड 3 1 53 when divided by 17 9, तो 59। तो 1003 बच्चे 1003 को हम लोग क्या बोल सकते हैं, 17 इंटू 59, ये बात ध्यान रखना। 1003 is 17 into 59। यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आने लग रही होगी कि हाँ यहाँ पर क्या आएगा, ठीक है। मुझे नहीं लगता किसी को यहाँ पर कोई प्रॉब्लम है। जो हमारे पास नेक्स्ट नंबर है बच्चे, इसको देख लेना, दिस इज, uh, मतलब ये भी प्राइम नंबर नहीं है, ये भी प्राइम नंबर नहीं है और ये भी प्राइम नंबर नहीं है। मैं आपको बता देता हूं, this is also not a prime number, ये प्राइम नंबर नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना, मतलब ये कुछ कैटेगरी हमें डिसाइड होनी चाहिए, हम जल्दबाजी में उनको गलत ना कर दें। तो 1007 जो होता है, this is actually multiple of 19, this is actually a multiple of 19, ये 19 का मल्टीपल है, ठीक है। यानी कि कहने की बात यह है डेफिनेटली 19 को किसी से मल्टीप्लाई करके ये 1007 बन जाएगा, ठीक है। तो अगर हम लोग 19 का मल्टीप्लाई, अगर हम लोग 19 का मल्टीप्लाई, जरा देखना इसको 19 से डिवाइड कर दो, 5 टाइम्स आएगा 90, आ, 5 3, तो 53। अगर आप 19 का मल्टीप्लाई 53 से कर देंगे, अगर आप लोग 19 का मल्टीप्लाई 53 से कर देंगे तो definitely you will get 1007। आप लोग क्रॉस चेक भी कर सकते हैं इसको, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो इन numbers में कंफ्यूज नहीं होना है। Largest 3 digit prime number is double nine seven, one double zero one is seven into eleven into thirteen, one double zero three is seventeen into fifty nine, one double zero seven is nineteen into fifty three, one double zero nine is the smallest 4 digit prime number. This is the smallest 4 digit prime number. This is the smallest 4 digit prime number. बताओ जरा, ये smallest 4 digit prime number हमारे पास अवेलेबल है 1009, ठीक है। मेरी बोर्ड पे लिखने की आदत है, जब मैं ऑफलाइन में पढ़ाता था, तुम लोग भी देखते होंगे शायद ये ना थोड़ा उधर की तरफ झुक जाता होगा, मैं इधर से शुरू करता हूँ और वो पता नहीं स्लोप सा बन जाता है हमेशा, क्यों वो इंक्लिनेशन आ जाता है उसमें, ठीक है। ऐसा शुरू से ऐसा मैंने बहुत बार इस चीज़ को इंप्रूव करने की कोशिश भी की है, बट ये तो एक ही है कि यार कोविड टाइम पे तो हम लोग, अ, डिजिटल बोर्ड पे ही पढ़ा रहे हैं, ठीक है। वो पेन टेप छोटा सा बोर्ड पे थोड़ा इंप्रूव करने की कोशिश है। चलो अब हमारे पास आता है ये 13001। अगेन 13001 जो है, अगेन जो 13001 है वो भी एक प्राइम नंबर नहीं है। 1000 जो है वो भी एक प्राइम नंबर नहीं है, इसके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं 13001 की बात करूं तो हमारे पास ये होता है 73 into one thirty seven. This is 73 into one thirty seven. What I want, आप लोगों को ना एटलीस्ट इनके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। कल को बहुत सारे क्वेश्चंस की फ्रेमिंग इन पे हो सकती है, तो हमें बिल्कुल भी डरना नहीं चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चन पे बन सकते हैं। आपको अगर मैं क्वेश्चंस बताना चाहूँ कैसे कैसे क्वेश्चंस पे बन सकते हैं, तो एक बार मेरी बात को समझना जरा, कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। हमसे पूछा जा सकता है find the, find the total number of, total number of, total number of prime factors, total number of prime factors of, total number of prime factors of, जैसे हमसे पूछ लिया 1003, find the total number of prime factors of 1003। मान लो हमारे पास ये क्वेश्चन आ गया एक, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे जरा बताओ। 1003 के total number of prime factors कितने होते हैं? I have already told you what is 1003। 1003 is a multiple of 17 which is 17 into 59। तो प्राइम फैक्टराइजेशन, क्योंकि आपको पता है total number of prime factors अगर निकालने हैं तो this is totally dependent on the prime factorization. तो जब मैं इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन करूंगा, आपको ऐसे नहीं करना कभी भी, ये मैं करके दिखा रहा हूं बट कभी भी ऐसे नहीं करना। 17 से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, 59 आएगा। फिर 59 से डिवाइड करोगे इसको तो कितना आएगा, 1 आएगा। तो कहने की बात यह है मैं 1003 को क्या बोल सकता हूं, 17 इंटू 59 बोल सकता हूं, ठीक है। इनकी पावर 1, इसकी पावर 1, बेस पर जो नंबर लिखे रहते हैं यही तो क्या होते हैं, प्राइम factors होते हैं। तो total there are two prime factors of the number one double zero three, ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। Total there are one double two prime factors of one double zero three, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन हमारे पास ये भी बन सकता है, find the find the sum of all factors of sum of all factors of one triple zero one, find the sum of all factors of one triple zero one, find the sum of all factors of one triple zero one. One triple zero one के सभी factors का सम कितना होगा, ये भी मुझसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो बच्चे इसके लिए मैंने बताया था factors का कोई भी क्वेश्चन हो वो हमेशा किस पे डिपेंडेंट है, किस पे डिपेंडेंट है, वो हमेशा प्राइम फैक्टराइजेशन पे डिपेंडेंट है, ठीक है। तो बच्चे ये हमारे अभी हम लोगों ने पढ़ा वन ट्रिपल जीरो वन की जो प्राइम फैक्टराइजेशन होती है वो होती है seventy three into one thirty seven. Seventy three into one thirty seven is the prime factorization of one triple zero one. और बच्चे ये पावर 73 prime number है, 137 भी क्या है, प्राइम नंबर है, 73 भी क्या है, प्राइम नंबर, प्राइम नंबर है, 137 भी क्या है, प्राइम नंबर है। तो ये और ज्यादा तो फैक्टराइज होंगे नहीं, आपको पता है, और ज्यादा तो फैक्टराइज नहीं होंगे, यानी कि इट मींस ये पावर कितनी कितनी है, वन वन इनकी पावर है, ठीक है। तो हम लोग कैसे निकालेंगे सम ऑफ ऑल factors, आपको पता होगा, ठीक है। Sum of all factors, sum of factors of one triple zero one, मैंने आपको बताया था जो ये पावर होती है ना, लिमिट होती है, तो 73 का पावर जीरो प्लस 73 का पावर वन इंटू 137 का पावर जीरो प्लस 137 का पावर वन। बोलो जरा, यहां तक की बात आप लोगों को क्लियरली समझ में आती है क्या? सम ऑफ ऑल factors मैंने आपको निकालना सिखाया था बच्चे, इसको सॉल्व कर ले। 73 का पावर जीरो कितना होता है, वन होता है, 73 का पावर वन सेवेंटी थ्री होता है, ये आ जाएगा 74, और इधर देख लो जरा कितना आएगा ये, वन प्लस वन थर्टी सेवन, ठीक है। तो इधर तो 74 आ रहा है और इधर कितना आ रहा है हमारे पास, 138 आ रहा है। आप इनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। 74 इंटू वन थर्टी एट कर लेना, मैं भी आपको करके दिखा देता हूँ, ठीक है। करके क्या दिखा देता हूँ, मैं भी कैलकुलेटर यूज करूंगा भाई, ठीक है। हाँ तुम कर लेना, 74 into one thirty eight, so this is हमारे पास कितना आ रहा है, 74 into one thirty eight, one zero two one two. हाँ this is one zero two, this is one zero two one two, ये आ रहा है। अगर मैं थोड़ा सा सोचने की कोशिश करूं यहाँ पर वन डबल जीरो वन जो मेरे पास है, इसके अगर मैं factors निकालूं, हमें सम ऑफ ऑल factors तो निकालना था, so total there are four factors. एक तो वन खुद है, एक 73 हुआ, एक हमारे पास 137 हुआ, और एक हमारे पास वन ट्रिपल जीरो वन खुद हुआ। So these are the factors. किसी को ज्यादा प्रॉब्लम है तो आप इन चारों को भी ऐड कर लो, आप इन चारों को भी ऐड कर लो, आएगा यही। किसी को अगर ज्यादा प्रॉब्लम है वो क्या करो, इन चारों को ऐड कर लो, आएगा यही। आप लोग कर लेना, ठीक है। हमारी सेटिस्फैक्शन के लिए, ठीक है, वन प्लस सेवेंटी थ्री कर लो, सेवेंटी थ्री में प्लस कर लो, वन थर्टी सेवन प्लस कर लो, और फिर उसमें one triple zero one add कर लो, which is one zero two one two. तो ये वेरिफिकेशन किया है, एग्जाम में ये सब करने की आवश्यकता नहीं है, जस्ट बताने के लिए आपको कि भाई सम ऑफ factors कैसे निकाला जाता है, आपको पता भी होगा, ठीक है। उनको भी ऐड कर लो, वही आ रहा है, या तो वो कर लो काम या फॉर्मूला लगा लो सम ऑफ factors का, बात एक ही है, ठीक है। So these are some numbers जिनके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। एंड ये सभी को पता होता है जो बच्चा भी तैयारी कर रहा होता है, ठीक है। हम कभी कभी गलती से इसको smallest five digit prime number बोल देते हैं, बट ऐसा हमें करना नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये तो थी बातें, हमें largest three digit prime number भी पता है, हमें smallest three digit prime number भी पता है वन डबल जीरो वन, ठीक है। हमें smallest four digit prime number भी पता है which is one double zero nine, but हमें largest four digit prime number नहीं पता क्या होता है। हमें largest four digit prime number नहीं पता क्या होता है। तो उसके लिए मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया है, यहाँ पर आप लोगों की स्क्रीन पर एक क्वेश्चन नजर आ रहा होगा, आप इस क्वेश्चन के थ्रू पता लगा सकते हैं कि largest four digit prime number कौन सा होगा, ठीक है। देख लो जरा, सबसे पहला नंबर हमारे पास डबल नाइन सेवन थ्री है, मुझे दूर दूर तक सपना नहीं आ रहा, ठीक है। नाइन नाइन एट सेवन, ये तो थ्री का मल्टीपल है, थ्री का Divisibility रूल याद है, डिजिट सम, डिजिट सम लगाओ, nine plus nine plus eight plus seven. अगर मैं इनका डिजिट सम करूं, eighteen plus eight twenty six plus seven कितना होता है हमारे पास, अट्ठारह और आठ छब्बीस और सात कितना होता है मेरे भाई, तैंतीस होता है। तो ये तो थ्री का मल्टीपल है, तो थ्री का मल्टीपल है, प्राइम नंबर तो नहीं होगा। Triple nine one, triple nine one की अगर मैं बात करूं तो ये किस किस से डिवाइड हो जाएगा जरा बताओ। ट्रिपल नाइन वन किस किस से डिवाइड हो जाएगा जरा बताओ। ट्रिपल नाइन वन किस किस से डिवाइड हो जाएगा? <laughs> मेरे सामने मेरा एक स्टूडेंट बैठा हुआ है, ठीक है, वो हंस रहा है क्योंकि अभी मैंने उसको दिया था, मैंने कहा भाई बता भाई ट्रिपल नाइन वन किस किस से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो ये नंबर हमारे पास, इसके एक्चुअल में फोर factors होंगे, इसके एक्चुअल में फोर फैक्टर होंगे। अगर आप देखो तो ये नंबर हमारे पास एक सौ तीन से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। तुम लोग इस नंबर को ट्रिपल नाइन वन को डिवाइड भी कर सकते हो एक सौ तीन से, तो विच इज नाइन्टी सेवन। तो this is ninety seven into one zero three. Again ये नंबर हमारे पास प्राइम नंबर नहीं है। फिर हमारे पास आता है ट्रिपल नाइन सेवन। अगर हम ट्रिपल नाइन सेवन को डिवाइड करें थर्टीन से तो it's a multiple of thirteen which is thirteen into seven six nine. ये थर्टीन इंटू सेवन सिक्स नाइन होता है, ठीक है। मतलब मैं खुद भी कैलकुलेट से कर रहा हूँ, बट हाँ मुझे पता है कि ये प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि पता होना चाहिए कि थर्टीन से हो जाएगा, नाइनटी सेवन से हो जाएगा। आपको थोड़ी क्लैरिटी पता कैसे होगी, जब आप लोग Divisibility rules पढ़ लोगे, ठीक है। Divisibility rules भी मैं कराऊंगा अपनी सीरीज में कि कैसे पता लगाना है देख के कौन सा नंबर थर्टीन से डिवाइड हो जाएगा, कौन सा नंबर सेवनटीन से डिवाइड हो जाएगा, कौन सा नंबर नाइनटीन से हो जाएगा, कौन सा नंबर सेवन से हो जाएगा, कौन सा नंबर इलेवन से हो जाएगा। ये सब आपको मैं पढ़ाऊंगा Divisibility रूल के अंदर, ठीक है, जब मैं आपको Divisibility रूल पढ़ा रहा हूँ। तो बच्चे ये हमारा थ्री का मल्टीपल है, ठीक है। ये हमारे पास ninety seven into one zero three है, तो इस नंबर के तो चार फैक्टर हो गए, वन ये नंबर खुद और दो factors मैंने लिख रखे हैं, these two are also prime number. फिर यहां पर हम लोगों ने देखा इस नंबर के भी हमारे पास क्या है, चार factors हैं, ठीक है। तो ये इकलौता नंबर बचा, इसको हम लोग बोलेंगे largest four digit prime number. तो ये हमें पता होना चाहिए largest four digit prime number हमारे पास कौन सा होता है, ठीक है। ये जस्ट क्वेश्चन था, मैंने करा दिया, तो according to this question option A is our answer, ठीक है। तो ये factors के बारे में थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए, क्योंकि factors में पता होना चाहिए यार इस नंबर के प्राइम factors क्या होंगे, ये नंबर किस किस हो जाता है। हम लोग कई बार गलती कर देते हैं, एग्जाम में अगर ट्रिपल नाइन बना जाता ना तो हम इसी को प्राइम नंबर मान लेते हैं। तो थोड़ा सा मैं मैंने हिंट दिया कि आपको यार इन नंबर्स पर रिसर्च करनी है। मैंने आपको छह सात नंबर बताया, लेकिन घर बैठ के आप बाकी और भी सात आठ नंबर्स और निकाल सकते हैं जिसमें भी आपको कंफ्यूजन है। जब मैं नोट्स बनाता था तो मान लो ये मेरी कॉपी है ना, तो मैं अपनी कॉपी में यहीं पर लिख लेता था, मुझे कुछ भी नई चीज मिलती, मान लो ऊपर कितनी लाइन खुली छोड़ के रखते थे ना, वो यहाँ पे डेट वेट होता था, मैं यहीं पर कुछ एडिशनल पॉइंट लिख लेता था जो मुझे कुछ नया मिलता था। तो आप लोग भी ऐसा कर सकते हो अपने नोट्स बनाते टाइम, ठीक है। ये थोड़ी एक्स्ट्रा बातें थी, तो मैंने बताया भी आपको इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं। बच्चे अब मैं आपको बताऊंगा product of factors. Product of factors के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे हम किसी भी नंबर के factors का प्रोडक्ट बता सकते हैं, हम कैसे किसी नंबर के factors का प्रोडक्ट निकाल सकते हैं, हम कैसे किसी नंबर के factors का प्रोडक्ट निकाल सकते हैं, ठीक है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट लगता है क्योंकि अगर हम देखें यार, मैंने बोला यार 720 एक नंबर है, 720 के सभी factors को मल्टीप्लाई करो, मतलब हम लोग एकदम से सोच भी नहीं सकते कि यार पहले 720 के सारे factors फिर उनका प्रोडक्ट, भाई थोड़ा टिपिकल हो जाएगा यार, थोड़ा आसान क्वेश्चन देता तो हम कर भी लेते, ठीक है। ऐसी बातें हमारे मन में आती हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूं एक बार कैसे आप factors के प्रोडक्ट निकाल सकते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं बात समझाने की कोशिश करूंगा आपको। जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया यहाँ पर 12, जैसे मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया 12, अगर मैं 12 के factors की बात करूं, factors ऑफ 12, अगर मैं यहाँ पर 12 के factors की बात करूं तो factors ऑफ 12 क्या होंगे मैं आपको बता देता हूं। देखो जरा ध्यान से, 1 is the factor of 12, 2 is the factor of 12, 3 is the factor of 12, 4 is the factor of 12, 6 is the factor of 12, 12 itself is a factor of 12, 12 itself is a factor of 12। थोड़ा सा लॉजिकली अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक पैटर्न बनता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। ये पैटर्न बनेगा कब कब, जब आपके पास, जब तक कोई आपके पास परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं होगा। क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था जब मैंने factors पढ़ाया था आप लोगों को, दूसरे factors के दूसरे तीसरे सेशन में मैंने बताया होगा, आई थिंक दूसरे सेशन में, बच्चे दुनिया में जितने भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर है 64, 144, 196, 225, 361, 576, ये जितने भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स हैं इन सभी का जो टोटल नंबर ऑफ factors होते हैं वो एक ऑड नंबर आता है। ऑड नंबर्स में पेयर बनाने की बहुत दिक्कत होती है। तुम्हें याद है जब हम लोग बचपन में क्रिकेट खेलते थे, मान लो सात दोस्त हम मिले तो हमने तीन एक टीम में रख लिए, तीन एक टीम में, फिर एक जो बचता था उसको कॉमन लेते थे, याद है? तो भाई कीपरिंग करेगा जाके, ठीक है, तो पीछे खड़ा होगा, तेरे को बैटिंग भी दोनों साइड से मिली बट तेरे को कीपिंग करनी है, याद है इस तरह की। तो ऑड नंबर जब पीपल हमारे पास हो जाते हैं तो उनको पेयर्स में, दो में बांटना बहुत मुश्किल हो जाता है। मान लो हम आठ दोस्त हो जाते थे तो चार एक टीम में, चार एक टीम में, ये हमें याद है बचपन में जिन लोगों ने क्रिकेट खेला उनको पता होगी बात है, ठीक है। तो यहां पर जरा ध्यान से देखो, इसमें देखो कितना आसान होगा हमारे लिए factors ऑफ ट्वेल्व। इन सभी को ट्वेल्व के factors हैं, हमें निकालना क्या है, प्रोडक्ट निकालना है, यानी कि इनको मल्टीप्लाई करना है। हमें क्या करना है, इनको मल्टीप्लाई करना है। मतलब आज एक छोटा सा नंबर लिया ट्वेल्व, उसके factors निकालने में हमें अभी देखो कितनी दिक्कत आ जाएगी। ट्वेल्व इंटू सिक्स करोगे, सेवेंटी टू इंटू फोर, पता नहीं, फोर इंटू वो तो पता ही नहीं आगे का सब मामला गड़बड़ है, ठीक है। तो पैटर्न क्या बनता है इसमें, पैटर्न को समझने की कोशिश करते हैं जरा। देखो यहाँ पे ध्यान से, आपको ट्वेल्व इंटू वन करना है, कितना आएगा बच्चे, ट्वेल्व आएगा, ध्यान से देखना। आपको सिक्स इंटू ट्वेल्व करना है, कितना आएगा बच्चे, अगेन ट्वेल्व आएगा। आपको फोर इंटू थ्री करना है, कितना आएगा बच्चे, अगेन ट्वेल्व आएगा। तो twelve into twelve into twelve क्या होता है हमें मालूम नहीं है, बट इतना तो पता है कि ट्वेल्व का थ्री होता है, ट्वेल्व का पावर कितना होता है, थ्री होता है। तो प्रोडक्ट ऑफ factors में हम ये पैटर्न हमेशा यूज करेंगे, ठीक है। तो basically it also depend on the total number of factors of twelve. Twelve के अगर मैं देखूं टोटल नंबर ऑफ factors कितने हैं, ट्वेल्व के टोटल नंबर ऑफ factors कितने हैं, ट्वेल्व। आपको पता करना क्या है, जस्ट इसका हाफ करना है, जस्ट इसका हाफ करना है। क्या लिख रहा हूं मैं, total number of factors of twelve कितना है, सिक्स है। Total number of factors of twelve कितना है, सिक्स है, है ना। तो आपको जस्ट करना क्या है, सिक्स का हाफ करना है। कितना आता है सिक्स का हाफ, थ्री आता है। सिक्स का हाफ कितना आता है, थ्री आता है। तो प्रोडक्ट ऑफ factors में क्या करना है, पॉफ बोल रहा हूं मैं, प्रोडक्ट ऑफ factors में क्या करना है, जो भी हमारे पास नंबर है, नंबर की पावर को क्या कर देना है, total number of factors by two. तो हमारे पास नंबर यहाँ पर कितना था, ट्वेल्व था। हमारे पास नंबर यहाँ पर कितना था, ट्वेल्व। ट्वेल्व के टोटल नंबर ऑफ factors कितना है, सिक्स, एंड सिक्स बाई टू कितना होता है बच्चे, थ्री होता है। तो this is twelve to the power three, this is twelve to the power three, और यही मेरा क्या होगा, एक आंसर होगा, ठीक है। तो this is the generalise form, मतलब अगर आपको किसी भी नंबर के, किसी भी नंबर के प्रोडक्ट ऑफ factors निकालने हैं तो प्रोडक्ट ऑफ factors क्या होता है, product of, product of factors of n, product of factors of n, n एक हमारे पास नंबर है, so this is nothing, n का power total number of factors of n by two. तो ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला आप लोग अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं, जो हमें बहुत ही आगे हेल्प पहुंचाने वाला है प्रोडक्ट ऑफ factors के क्वेश्चन को सॉल्व कराने में, ठीक है। तो आप इसको लिख लेना बच्चे, ठीक है, बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल हो जाता है हमारे लिए, ठीक है। चलो आई होप आपको ये बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। जैसे अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछने लगा हूं, लगता हूं यहाँ पर मैंने क्वेश्चन पूछा आप लोगों से कि यार find the, find the product of, find the product of all factors of, Find the product of all factors of 60। Find the product of all factors of 60। 60 के सभी factors का प्रोडक्ट कितना होगा? Find the product of all factors of 60 कितना होगा, ये हमें बताना है। तो बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हैं हम लोग इसको। प्रोडक्ट ऑफ factors, पॉफ जिसको मैं बोल रहा हूं, product of factors is totally dependent on the number of factors. किसी नंबर के नंबर ऑफ factors कितने हैं। तो TNF, total number of factors of 60, total number of factors of 60, 60 का टीएनएफ कितना होगा बच्चे? तो it depends on the prime factorization. Prime factorization factors में पीछा नहीं छोड़ने वाली, ये बात पहले बता दूं। तो थोड़ा सा स्मार्टली देखो, 60, 4 into 15, 4 is 2 to the power 2, 15 is 3 into 5, तो तुरंत आना चाहिए। 60 की जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो क्या है? 2 to the power 2, 3 to the power 1, 5 to the power 1। This is the, this is the prime factorization of 60, क्योंकि जो हमारे टोटल नंबर ऑफ factors हैं वो प्राइम फैक्टराइजेशन पे बेस्ड रहते हैं। अब हमें करना क्या है, इन सब में प्लस वन करना है, 2 plus 1 multiply 1 plus 1 and 1 plus 1। ठीक है बच्चे, तो ये आएगा 3 इंटू 2 इंटू 2, कितना आएगा बच्चे ये? 12। तो यानी कि 60 के टोटल factors कितने हैं? 12 हैं। ठीक है, तो इसका प्रोडक्ट ऑफ factors कितना होगा? Product of factors is equals to number, जो भी नंबर के पे हम रिसर्च कर रहे हैं, का पावर टीएनएफ बाय 2। तो नंबर हमारे पास कितना है? 60 है। 60 का टीएनएफ कितना है? 12 है। 12 बाय 2 करेंगे तो कितना आएगा? 6 आएगा। यानी कि 60 का पावर 6, इसके सभी factors का प्रोडक्ट आएगा। 60 to the power 6 is the product of all the factors of 60। ठीक है, 60 to the power 6 is the product of all factors of 60। मैं इस बात को प्रूफ भी कर सकता हूं अगर आपको ज्यादा दिक्कत है तो मैं इस बात को प्रूफ भी कर दूंगा। 60 के factors जरा बताओगे मुझे कौन कौन से आते हैं? 1 2 3 4 5 6 7 नहीं होगा, 8 नहीं होगा, ठीक है, 9 नहीं होगा, 10 आएगा। ठीक है, फिर हमारे पास आएगा, अ, 10 आ गया, फिर हमारे पास 12 आएगा, फिर हमारे पास 15 आएगा, फिर हमारे पास कितना आएगा, अ, 30 आएगा, और फिर हमारे पास 20 भी तो आएगा, रुको, 20 आएगा, 30 आएगा, 60 आएगा। क्या हो गया भाई ये? यस, 20 30 60 20, अरे यार अरे इंक चाहिए मेरे को भाई, 20 30 और 60 इटसेल्फ। मैंने कहा था पेयर बनाने हैं, जोड़े, जोड़े बनाने में हम बचपन से एक्सपर्ट हैं। देखो 1 इंटू सिक्सटी कितना आएगा? 60 आया, शांति से लिखते रहना। 2 इंटू थर्टी देखना जरा कितना आएगा, 2 इंटू थर्टी भी कितना आएगा? 60, एक और 60 आया। 3 इंटू ट्वेंटी कर लेना कितना आएगा? 60 आएगा, शांति से बिल्कुल।
फोर इंटू फिफ्टीन कितना आएगा? सिक्सटी आएगा, बिल्कुल शांति से। फाइव इंटू ट्वेल्व कितना आएगा? सिक्सटी आएगा, बिल्कुल शांति से। सिक्स इंटू टेन कितना आएगा? सिक्सटी आएगा, बिल्कुल शांति से। Sixty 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 sixty, six times आया सिक्सटी। जब भी हमारा बेस सेम होता है और वो मल्टीप्लाई में होता है तो पावर क्या हो जाती है? ऐड हो जाती है। बच्चे इसको सॉल्व करके आएगा सिक्सटी टू द पावर सिक्स। तो हम इसको प्रूफ भी कर सकते हैं, मैं कोई गलत चीज नहीं पढ़ा रहा हूं आप लोगों को। प्रोडक्ट ऑफ factors को निकालने का तरीका यही है, आपको क्या करना है, नंबर की जो पावर है वो क्या कर देनी है, TNF by two. So this is the concept of product of all factors. ठीक है, हमारे पास प्रॉब्लम पता कब आती है? प्रॉब्लम हमारे पास तब आती है अगर यदि हमारे पास कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर आ जाता है। हमारे पास जब कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर आ जाएगा तब हमारे पास प्रॉब्लम आ जाएगी, बट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो है ना हमारे पास। ठीक है, हम देखते हैं कैसे। कोई भी एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर बताओ, परफेक्ट स्क्वायर नंबर का टीएनएफ क्या होता है? ऑड होता है। ये बात मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। तो इसको कैसे यहां पर जस्टिफाई करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ factors निकालते टाइम वो कैसे जो एक टर्म बचेगा। वैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे थर्टी सिक्स है। अब थर्टी सिक्स के मुझे प्रोडक्ट ऑफ ऑल factors बताने हैं। ठीक है, we have to find the product of all factors of sixty, thirty six. Product of all factors अपने को बताना है, सिक्स, थर्टी सिक्स के प्रोडक्ट ऑफ ऑल factors कितना होगा। तो अगर हम लोग अपने फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चलें तो फॉर्मूला क्या कहता है, नंबर का पावर टीएनएफ बाय टू। तो सबसे पहले टीएनएफ निकालते हैं। टीएनएफ ऑफ थर्टी सिक्स कितना होगा, पहले फॉर्मूला अप्लाई करते हैं अपना। टीएनएफ ऑफ थर्टी सिक्स कितना होगा बच्चे, टीएनएफ ऑफ थर्टी सिक्स कितना होगा, थर्टी सिक्स होता है four into nine, four is two to the power two, nine is three to the power two. तो power two, two plus one three, two plus one three. तो total number of factors of thirty six कितने आ रहे हैं, नाइन आ रहे हैं। जिन बच्चों को थर्टी सिक्स के प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं आती वो ऐसे क्या आ गया भाई, नहीं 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 नहीं, रिन्यू इट नाउ, पैसा नहीं है रिन्यू के लिए, इसको भगाओ यार भाई, बदतमीजी नहीं। अच्छा यहाँ से भाग गया, रिन्यू करने के लिए कह रहा है, गरीब आदमी से पैसा मांग रहा है यार, शर्म नहीं आ रही इसको। ठीक है, four into nine, four is two to the power two, nine is three to the power two. तो पावर में प्लस वन करना होता है, टू प्लस वन कितना होता है थ्री, टू प्लस वन कितना होता है थ्री, थ्री इंटू थ्री कितना होता है नाइन। तो nine is the TNF of thirty six. ठीक है, हमें क्या बताना है, प्रोडक्ट ऑफ ऑल factors बताना है। तो पॉफ का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, नंबर, नंबर का पावर कितना होता है, टीएनएफ बाय टू। ये तुम्हारे अब माइंड में छप गया होगा, इतनी बार तो मैंने लिख दिया इसको। नंबर कितना है बच्चे हमारे पास, नंबर है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का पावर टीएनएफ, टीएनएफ कितना है नाइन, नाइन बाय टू। अब ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जब हमारे पास एग्जाम होगा या मॉक टेस्ट आएगा, ये इस फॉर्म में लिखा हुआ नहीं आएगा। हमें सिर्फ छोटा सा काम करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। हमें एक छोटा सा काम करना है बच्चे, इसको सिंप्लीफाई करना है। उस काम को करने में हम एक्सपर्ट हैं बचपन से, बचपन से हमने करा ही क्या है, सिंप्लीफिकेशन ही तो करी है ना। इसको सिंप्लीफाई करना है, कैसे ये एग्जाम में आएगा मैं आप लोगों को बता देता हूं बच्चे। What is nine by two, what is nine by two, nine by two क्या होता है, आप बोलोगे सर नाइन बाई टू होता है फोर वन बाई टू, भाई यही आएगा डिवाइड करके। फोर वन बाई टू को मैं क्या बोल सकता हूं, फोर प्लस वन बाई टू। आधे लोगों को दिक्कत शुरू हो जाती है, कैसे फोर प्लस वन बाई टू लिख दिया सर ने, आधे लोगों को यही समझ में नहीं आता। भाई नाइन बाई टू कितना होता है, हिंदी में बोले तो साढ़े चार, फोर पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव का मतलब क्या होता है हाफ, तो फोर प्लस पॉइंट फाइव ही तो फोर बाई वन बाई टू बनेगा, विच इज नाइन बाई टू, ठीक है। तो हम इसको ये बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं, ठीक है। तो थर्टी सिक्स को मैंने बोल दिया फोर प्लस वन बाई टू, ये इसका पावर है, ठीक है। पावर कब ऐड होती है तुम्हें पता है, पावर कब ऐड होती है, जब बेस सेम होता है। पावर कब ऐड होती है, जब बेस सेम होता है। भाई ये तो स्लाइड ही खत्म हो गई आज पहली बार हमारे पास। पावर कब, आ, एक मिनट इसको हटा रहा हूं मैं यहाँ से। पावर कब ऐड होती है, जब हमारा बेस सेम होता है, ठीक है। जब बेस सेम होता है तब पावर ऐड होती है। हमारे पास था वो कितना, थर्टी सिक्स का पावर नाइन बाई टू, दोबारा बता रहा हूं मैं, मैंने नाइन बाई टू को क्या लिखा बच्चे, थर्टी सिक्स, नाइन बाई टू को मैं बोल सकता हूं फोर प्लस वन बाई टू, ठीक है। आपको याद होगा बचपन में छोटा सा रूल बताता हूं, आपको याद है a to the power m plus n is equals to a to the power m into a to the power n. बच्चे जब बेस सेम होता है तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो आज हमारे सामने ये लिखा हुआ है, तो क्या हम इसको ऐसे डिवाइड नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। मैं इसको बोल सकता हूं थर्टी सिक्स का पावर फोर एंड थर्टी सिक्स का पावर वन बाई टू। बच्चे किसी का भी पावर वन बाई टू पता है क्या होता है, रूट होता है, एंड रूट ऑफ सिक्स दुनिया को पता है कितना होता है, सिक्स। रूट ऑफ सिक्स कितना होगा, सिक्स का पावर वन बाई टू पता है ना, this is root of thirty six, ये कितना आएगा सॉल्व करके सिक्स आएगा, तो सिक्स इंटू थर्टी सिक्स का पावर फोर। ये ऑप्शंस में इस तरह से लिखा रहेगा, ये ऑप्शंस में इस तरह से लिखा रहेगा। लिखना ये भी सही है जो हम लोगों ने निकाला था, हमारे अकॉर्डिंग ये आया था जो हमारा फॉर्मूला था, नंबर का power T N F by two सही है, बट इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देगा, वो इसको क्या कर देगा, थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देगा, ठीक है। सिंप्लीफाई करके आ जाएगा। अब तुम चाहो तो इसको रट भी सकते हो, सर ये आता है फोर पॉइंट फाइव, ठीक है, तो सर पावर फोर तो एज इट इज लिख देंगे और बाकी इसका रूट ले लेंगे, इसका रूट ले लेंगे। थर्टी सिक्स का रूट कितना होता है सिक्स, और बाकी थर्टी सिक्स का पावर फोर एज इट इज, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम ये काम भी कर सकते हैं। जैसे one more question on this concept guys, चलो अभी अगला क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। हाँ, क्योंकि इसमें स्लाइड थोड़ा खत्म हो गई है।